आज हम रपेर आज कोचिंग के साथ जनेटिक्स बढ़े हुए जिसे हिंदी में अनुवांशी की भी कहा जाता है। आज हम जो टॉपिक्स कवर करेंगे वो हैं जनेटिक्स हम क्यों पढ़ते हैं क्या होता है कुछ बेसिक टर्म्स हैं जो जनेटिक्स के यूजली यूज होते हैं जो आपको जानना चाहिए देन मेंडेलियन लॉज के आई जो बहुत एंपोर्टन है उसके बाद डेवीशिस के आई मेंडेलियन लॉज से सपढ़ थोड़ा सा तच करेंगे जनेटिक्स जो बच्चर तयारी कर रहे हैं उन्होंने देखा होगा कि जनेटिक्स डिसौदरे की उपर बहुत सारे सवाल हर साल 2-3 साल मिलम आते ही आते हैं हमारा बान यह है कि अगर आपका कोई कॉई कोंसेट क्लियर है तो आप कैसा भी सवाल स्वाल कर सकते हैं Genetics is pure like mathematics if you know the basics you would solve it quick So, I know what is genetics, Genetics वो तरीका है जिसे हम और सारे प्राणी अपने माबाब से अपने गौंड नेते हैं जैसे कोई बच्छा बोरा होगा छोटा होगा काला होगा उसके माबाब के इंतर कौन सी genes है वो डिटर्माइग करेगा ठीक है, उसको पढ़ना जरूरी कि हुए उसको पढ़ना जरूरी किसलिए है आजकल बहुत trending भी है जो genetic determination है या DNA के बारे में भी पढ़ना है वो सब genetics में ही cover होता है इसलिए genetics को पढ़ना बहुत ज़रूरी है आये जानते हैं कुछ basic terms जो genetics में usually इस्तमाल किये जाते हैं genetics बना ही हुआ है genes से G-E-N-E-S genes यानि कि वो entities जो बताती है कि वो लक्षर क्या होगा जैसे अभी हम थोड़ा सा मेंडल के बारे में जब पढ़ेंगे तो इनको और detail में लेगे देन उसके बाद एक दूसरा term बहुत आगे इस्तमाल होगा lecture में इस्तमाल होगा आपके किताबों में भी लिखा होगा जिसे हम allele बोलता है allele का मतलब क्या है कोई भी एक gene कोई भी एक gene दो तरीकों में होता है दो forms में होता है जैसे एक बंदा छोटा हो सकता है या लंबा हो सकता है काला हो सकता है या गोरा हो सकता है तो उस gene के दो form है या तो छोटा या तो लंबा या तो काला या तो गोरा ये उसका ये वो alleleans है जो कि माबाप से आगे जाएगे अगर आप कहते हैं प्रोजनी, प्रोजनी क्या है? प्रोजनी यानिकि office rates, यानिकि next generation, इसी को थोड़ा सा बारोजी के टर्म्स में F1 generation भी कहा जाता है, F1 generation के आगे जो generation होती है, वो F2 generation होती है, F1, F2 में F का मतलब क्या होता है? वो word होता है, filial, वो filial generations यानि F1, filial Y, F2, filial 2 and so on and so forth. So, हमने प्रोजनी पढ़ लिया और जहां से जो parents है, जहां से ही genes आगी जहेंगे. ठीकिया, अगर आपको मेंडेलियन लॉस क्लीर होगा, तो आप सारा genetics जागते हैं इक तरीट से. There was this botanist, basically he was initially botanist. In 1856, इतने सालों पहले, Grigor Mendel, जो वियाना में रहते थे, इतली के आसपास, आस्ट्रिया, इतली सब जगह काम कईया है. उन्होंने एक, उन्होंने कुछ experiments कंड़ के, उनका experimental plant था P, पाइसम साथ आइवं, ये भी बहुत question आता है, कि out of these plants, which was the Mendelian experimental model? पाइसम साथ आइवं, जिसका biological नाम है, जिसे हम mother कहते हैं, P, P, A, P, Garden P, उन्हो इसके बाद 3, हो सकते हैं, आप टेक्सबुक में 2 पढ़ें, किसी टेक्सबुक में 4 पढ़ें, किसी टेक्सबुक में 3 पढ़ें, मगर वो सारे laws, commonly वही हैं, हम इतको तीन laws के form में जानेंगी, लेकिन कोई-कोई टेक्सबुक में 2 पढ़ें, या 4 laws के भी दिये हुए है, जो मेंडल ने, P को सेलेक्ट किया, P को सेलेक्ट क्यों किया मेंडल ने, बिकुस P was having contrasting characters, contrasting characters का क्या मतलब है, contrasting characters का मतलब है, वो characters जो एक दो मतलब हो, For example, P में, आईसन सटाइब मंडर में, या तो पौदे छोटे थे, या तो पौदे लंडे थे, या तो उनका फूल था, वो लाग था, या तो उनका फूल लाग था, या तो उनका फूल सपेद था, ऐसे ही, या तो जो उनकी थली होती है, जो उसमें दाना होता है, या तो वो ग्रीन था, या तो वो यलो था, या तो उसकी शेप रिंकल्ड थी, या तो फुली राउंड थी, इसका मतलब बीच में कोई character नहीं थे, जो confusion create करते हैं, वो the characters were contrasting in nature, that is why P was selected as the experimental plant in the mandaline experiments, Mendel ने जो experiments किये हैं, उनको हम आज Mendelian laws of inheritance कहते हैं, और उनको हम थोड़ा सा terminology के form बढ़ते हैं, for example, अगर वो plant की height tall थी, तो हम उसे T donate करते हैं, अगर उस plant की height short थी, तो हम उसे small T donate करते हैं, similarly, अगर flower color red था, तो capital R से denote किया रहता है, similarly white flower को small r से, इसी तरीके से pod color green या yellow को capital Y, small y and pod shape को capital R या small r से denote किया रहता है, अगर मेंडल ने एक्सपेरिमेंट्स किया उसके basis पर उनने जब पहला रियम दिया वो यह था, जो characters है, actually, मेंडल के time पे 1800 सदी में इनको genes और alleles का नाम नहीं दिया गया, जब मेंडल का काम rediscover किया, Hugo de Varis ने और scientist ने, जब उनने उनका काम rediscover किया 100 साल के बार, तब उन्होंने alleles, genes, characters का नाम दिया, मेंडल ने जब experiments ही किया, उन्होंने कोई gene को, gene नहीं कहीं में लिखा, वो बस यह समस्ते थे कि कुछ characters है, कुछ लक्षाण है, ठीक है, तो मेंडल के case में हम इन्हें characters के नाम पे पढ़ते हैं, यह अच्छली क्या है, यह अच्छली alleles ही है, जो आगे जाके translocate होते हैं, from the parents to the progen, मेंडल ने कहा, characters are passed from one generation to another in a form of pairs, characters, जिने हम allelomops कहते हैं, allelocons, allelomops, जैसा हमने आपके बताएं, alleles, दूसरा था, they could be dominant और recisive, dominant and recisive, यह दोनों English के word हैं, dominant का मतलब, for example, अगर दोनों चीज़ें प्रेजिन होती हैं, तो कोई एक ही होगा जो express करेगा, कहने कि अगर parents ने दोनों चीज़ें दी, तो उसमें से एक ही होगा जो अपने आपको दिखा सकेगा, express कर सकेगा, उसे हम dominant character कह रहे हैं, जो character भले ही present हो progeny में, लेकिन हो दिखा रहा है हो, दिखना पाए, उसे हम precessive character के तौर पे जानते हैं, ठीक है, और third law है law of segregation, उसे अभी हम बाद पाढ़ेंगे, अब पहले दो laws को discuss करते हैं, पहले दो laws को discuss करने के लिए, दो contrastic characters को लिया जाये, जो की है plant height, जैसे हमने आपको रहता है, सिर्फ for the sake of convenience, for the sake of studying, we will take it in the forms of bigger T, capital T and small T, जो की plant height को demot करता है, for example, एक plant था, जो की tall था, जिसके अंदर दोनो dominant characters थे, जिसे हम capital T, capital T लिखते हैं, ठीक है, और दूसरा plant था, जो small था, ठीक है, जो small था, और उन दोनों को उन्होंने cross कराया, उन दोनों को उन्होंने cross कराया, और उसका जो result आया, उसमें उन्होंने देखा, कि तीन plant तो tall हैं, लेकिन एक plant short है, ऐसा क्यों हुआ, ऐसा इसलिए हुआ कि जो tall plant था, उसने अपने दो alleles pass किये, उसने अपने दो alleles pass किये, और तीन plant tall बन किया है, ऐसे ही, जो इसलिए plant का, उसने अपने दोनों alleles pass किये, और सिरफ resistant form में नहीं, क्यूंकि टी एक dominant character है, जहां जहां पे भी वो था, वो plant tall हुआ, है ना, वो plant tall हुआ, और जब वो कहीं absent नहीं था, only only resistant characters were present, only then the resistant characters were expressing themselves, that is why we get the 3 is to 1 ratio in mammalian law, यह आपका first and second law को explain करता है, जो हमें square बनाते हैं, जो हम square बनाते हैं और alleles का segregation दिखाते हैं, इसे हम parent square method कहते हैं, अगर आप मैंडल का तरीका जान लेंगे, अगर आप एक square अपने आप बनाना सीख जाएंगे, तो आप कभी भी कोई genetic disorder का, या और भी कोई genetics का सवाल, आप कभी गलग भी करेंगे, आपको सरफ यह सीखना है, कि जो हमारे parent या parent के alleles क्या है, आपको लिख के, एक box में एक तरफ और एक box में एक तरफ आपको segregate करना, और फिर आप समझाएगे कि जब dominant होगा, तो आपने आपको express करेगा, तभी आपको express कर पाएगा, जो उसमें कोई dominant alleles ना हो, ठीक है? अब हम आजाते हैं, mental के third law है, mental के third law था, जो alleles है, वो अपने आपको independently segregate करते हैं, for example, कोई हम human का example लेके चलेंगे, शायद को समझना अस्ताने सिर्फ इसलिए, for example, एक ऐसा family है, जो थोड़ी मोटी और गोरी है, ठीक है? तो हम यह कह सकते हैं कि शायद उपके अदर इनकी जीन्स है, ठीक है? लेकिन यह नहीं कह सकते हैं कि वो दोनों जीन्स आपस में interconnected हैं, जो बच्चा उनके family में मोटा होगा, वो गोरा भी होगा, ज़ो गोरा होगा, वो मोटा भी होगा, ज़रूरी नहीं, ठीक है? यही मैंडल कहना चाहरे थे, और मैंडल के, मैंडल न जैसे हमें आपको एक एक्जाम्त हो दिया, अब हम इसको मैंडल के experiment के तौर बे लेते हैं, तो all clear हो जाएगा, जैसे दो characters है, हमने आपको बताया, कि जो pod है, वो green में हो सकता है, और angled भी हो सकता है, yellow में हो सकता है, round भी हो सकता है, लेकिन dominant character क्या है, dominant character क्या है, dominant character green होना, औ green होना, और round होना dominant character है, और yellow होना, और angled होना, यलो होना, और angled होना, रेसेसर character है, ठीक है, यह character सकता है आपसे एक साथ हैं भी, तो भी हो a sword independently ही होने है, जैसे, जैसे कि कोई अलीस थे, जो round थे और green थे, round थे और green थे, round एक dominant character है, green एक dominant character है, wrinkled एक recisive character है, yellow एक recisive character है, ठीक है, अब हमने इसका पनेटे square draw किया, कितने combinations हो सकते हैं, कितने combinations हो सकते हैं, r, r, r के वो आप एक बार, देखीजिए, या r, capital Y के साथ हो सकता है, एक बार small y के साथ हो सकता है, है न, इसी तरीके से, एक बार small y के साथ हो सकता है, एक बार small y के साथ हो सकता है, इसी तरीके से हमने एलेस को segregate करा लिया, ठीक है, r y r y r y जहां पर कर भी र present होगा वो r around हो जायगा जहां पर ही पर y present होगा वो of course grieve हो जायगा उसे इस अब सब आजेक लिये जहा जहां पर भी capital R capital R capital R था वो सारे plants round रहे ठीक है वो सारे plants round रहे जहाँ जहाँ पेटी capital Y, capital Y, capital Y था, वो सारे plants green रहें, ठीक है, तो हमें nine plants ऐसे मिले, जो round and green थे, जो कि dominant characters हैं सारे में, याने कि सबसे जादा वही देखे, बट कुछ plants ऐसे भी थे, जो कि round थे, जो कि dominant character है, बट yellow भी थे, इसको हम yellow कहना चाहते हैं, जो कि yellow भी थे, देखे, हमने उनको in circle किया, वो तीन plants ऐसे थे, जो round भी थे, देखे, उनमे capital R करीन नहीं आरा होगा, इसलिए वो round है, क्योंकि उसमे capital R करीन नहीं आरा है, जो कि dominant character ह इसलिए वो yellow रहे हैं, चीके, बट वो round भी है, लेकिन green नहीं है, yellow है, इसका बतल यह है कि जो round character है, और जो green character, वो आपस में interconnected नहीं है, जब वो assort होता है, जब वो progeny में आता है, तो वो अलग-अलग segregate होता है, जैसा कि mental नहीं से बता है, तो हमें mental के independent assortment के rule से क्या ratio मि 9 is to 3 is to 3 is to 1, सिर्फ एक ही plant ऐसा था, जिसके इंदर दोनों recessive characters थे, रिंपर्ड and yellow, सिर्फ एक ही plant में ऐसा मिलता है, चीके, इसे हम पोनेटिस को में method से draw कर सते हैं, जो कि काफी असान है, अब हम आते हैं, एक बहुत important topic पे, यह सारा basic है, अगर आप basic समझ जाएंगे, तभ आप आप आगे अपनी diseases वाला question आप सिखी कर पाएंगे, जो कि करना असान है, लेकिन सरफ थोड़ा सा TDS करता है, तो अब हम आजाते हैं, बहुत important topic पर, जो है generated diseases, जैसा कि हम जानते हैं, humans में 23 pairs of chromosomes होते हैं, humans में 23 pairs of chromosomes होते हैं, जिसमें से 22 autosomes होते हैं, and one pair is the sex chromosome, यानिकि 22 तो autosomes है, जो कि common है, male में वही 22, female में वही 22, हम जानते हैं कि कई सालों पहले, कुछ सालों पहले, human cariotyping हो चुकी है, पूरा human genome sequenced है, सारे chromosomes की pictures आपको मिल जाएंगी Google पे, आपकी text books में भी, किस chromosome पे कौर से gene present है, ये भी हम लोग determined कर चुके हैं, पूरा का पूरा human genome elucidated ह So, हमारे 22 pair of chromosomes तो ऐसे हैं, जो autosomes हैं, जिनका किसी person के sex से कोई लेना देना नहीं है, लेकिन जो last pair है, जो 23rd pair है, या तो वो xy होगा, या तो xx होगा, है ना, अगर वो xy होगा, तो वो person male होगा, और अगर वो xx होगा, तो वो person female होगा, ये बहुत basic information है, आप लोगोंने classes में पढ़ी होगी, इसी के लिए, इसलिए जो genetic diseases हैं, वो दो तरीके के हो सकती है, हो सकता है, वो उन chromosomes से आती हो, जो autosomes है, हो सकता है, वो उन chromosomes से आती हो, जो sex chromosomes है, यानि कि इसे x-linked भी बोलते हैं, इसे y, इसे sex-linked भी बोलते हैं, इसी को भी sex-linked भी बोलते हैं, ठीक ह अब लोग ने पढ़ लिया है अब जातेहीए किა होता हिए क्या होता है श्रुमाइट प्रिसप्रीच कि टॉमिनेंकर क्या होताए अब हुम ये पता हा कि D польз होने के लिए क्या जरूरत है और डीयॉण करने के बिए आजाछ़ाय की जोरत है जो कि शायद थोड़ा सा दिफिकर्ट लगता है इस्टुनेंट्स को इसलिए हमने एक नया तरीक अन्काल है हमने जो आपको पुलिट स्कूर मेथड बताया है जो कि बहुत असान है बनाना हमने सारी जनेटिक डिजीजस को पुलिट स्कूर मेथड से भी डिस्क्राइब किया है सो हमने जासा आपको बताया आम ऑटो सूं मिल पीड सकती है और तक वो दोनों पेर में present नहीं होगी, वो अपने आपको express नहीं कर पाएगी. अगर वो dominant होगी, तो वो भले ही single पे भी present होगी, single proposal भी present होगी. तो भी वो person या तो career होगा, या तो effective होगा, ही होगा. ठीक है, तो हमने दो examples को लिया है, हम examples के तौर पर पढ़ेंगे, और अगर कोई आप जालेंगे, अगर आपने यार कर लिया है, कि autosome में dominant है, तो वो disease कोई दूसरी autosome में dominant होगी, उसमें भी वही medagary analysis चलेगी. ठीक है, तो हम घचिक चन्स इसको पढ़ते हैं, जो कि दो तरीकेस में हो सकती है, of course, नहीं सकता है, father healthy हो, और mother affected हो, या हो सकता है, mother affected हो, और father affected हो, और mother healthy हो, and vice versa, ठीक है, तैसा हम जाते है, एक से फ्रोजों, of course, mother को represent करता है, और एक स्य फ्रोजों, of course, father को represent करता है, ठीक हमने इसका segregation ड्रॉ कर लिया, और यह जो हमने dot से दिखाया है, यह हम दिखाया है, कि यह वाला chromosome, यह वाला pair, यह वाला allele affected है, यह diseased है, तो आप जै अगर कोई भी ब्लॉक, यह एक male को represent करता है, यह एक female को represent करता है, ठीक है, और अगर उसी को, अगर blocked रहता है, अगर colored रहता है, इसका मतलब है कि उस person के अंतर disease है, ऐसा ही female के साथ भी, अगर आपको ऐसा मिलेगा, तो आप समझाएगे कि यह diseased है, और अगर ऐसा आपको मिल कभी-कभी हो सकता, आपको ऐसा मिले कि एक male और female की mating हुई और आपको यह मिले, five, यह हो सकता, यह मिले, तो यालिकि उनके जो five sons हुए, वो पांचो healthy थे, उनके जो five females daughter हुई, वो पांचो healthy थी, खाली बसी एक दिखाने का तरीका है, तो एक father जो healthy था, एक mother जो affected थी, एक healthy father और एक healthy father और एक healthy mom का हुए, उनके पेडियर अने बना लिया, तो आप देख सकते हैं कि उनकी जो daughter है, और जो उनके son है, आधे-ाधे diseased हो सकते हैं, जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं, इनके half of the sons would be affected, and half of the doctors would be diseased, यहाँ पे कोई career का कोई concept नहीं है, क्यूं? क्यूंकि क्यूंकि हम dominant trait को पढ़ दाए, कहीं पे बिवो disease present होगी, तो वो अपने आपको express करेगी, वो सिर्फ career महीं है, वो अपने आपको express करेगी, क्यूंकि वो dominant form महीं है, कहीं पे बिवो प्रसन को disease ज़रूर देगी, सरफ career महीं बनाएगी, वो सरफ तभी होगा, जबो प्रस सरफ disease करेगी, ठीक है, अब आजाता है, इसका वाई से वर्स केस, जिसमें की father affected है और mother healthy है, देखिए xy, xy जो की male को denote करता है, और xx healthy है, तो इनका जो x है, वो diseased है, of course, तो इनके जो half of the, all the daughters would be affected, all the daughters would be affected, but all the sons would be normal, sons में नाही तो वो disease करे पर में ही, नाही तो संस में वो disease है, बट सारी daughters, सारी daughters के अंदर वो disease, dominant form में है, और सारी के सारी daughters, उसका, उनके अंदर मों disease है, अब आते हैं, autosomal recessive का, autosomal recessive का example, एक albinism है, जो की शायद हजार लोगों में एक को, या बहुत rare cases होता है, वो सिर्फ तभी होगा, जब किसी भी एक person के अंदर, या तो ये situation हो सिर्फ हो, या ये situation हो, सिर्फ हो तभी अपने आपको express करेगी, ठीक है, बहुत आपको question मिलते हैं, बहुत आपको questions में लेंगे, जो की sex link diseases के उपन होगे, ठीक है, तो आईए एक पर जाम लेते हैं, sex link diseases क्या होगे, sex link diseases वो होती है, जो humor के 23rd pair of chromosome, पे लाए करती है, उन्हें हम sex link या x link diseases गोलते हैं, उनके में दो phone हो सकता है, हो सकता है, वो dominant form में हो, हो सकता है, और recessive form में हो, तो पहले dominant का example हम लेगे चालते हैं, हम तो example के तौर पे लेगे, आप एक example लिए रखे चलिए, आप एक example के practice कर लिएजे, और उसी को आप आपी में भी imply गर सकते हैं, so sex link X link का dominant का example है, example है, claim factor syndrome, claim factor syndrome में क्या होता है, जैसे हम आपको बताया है, 23 pair of chromosomes होते हैं, जिसमें 22 autozones होते हैं, जिसको ऐसे नहीं लिखा जा सकता है, 2A malism में लिखा हुआ है, ठीक है, 22 pair of chromosomes, बट जो last pair of chromosome है, उसमें X, X भी नहीं है, XY भी नहीं है, एक Y extra है, ठीक है, एक Y extra है यहीं कि जो 46 chromosomes होते हैं, 23 pairs होते हैं, इसलिए हो 46 होते हैं, इन नमबर, जो 46 chromosomes हैं, अब वो 47 बन गए, 23 pair of chromosomes, 1 pair of sex chromosome and 1 is extra, कभी-कभी यह situation, और बरसल हो जाती है, with XXXY, तब chromosome number 48 हो जाता है, इसमें क्या होता है, जैसा कि आप देख रहे होंगे, कि इसमें में, बरसल तो में ही बनेगा, क्योंकि XY है, XY present होने से वो person तो male होगा, लेकिन उसके अंदर, feminist characters, feminism characters होंगे, like breast and enlargement, facial expressions, low body hair, long hair and other feminist characters होते हैं, जपने की पतली आवास and ऐसा, इसी का एक reversal है, turn-out syndrome, turn-out syndrome में, turn-out syndrome में, turn-out syndrome में क्या होता है, आप X, X होना चाहिए, या XY होना चाहिए, नहीं, ना XY है, ना X, X है, यानि कि एक chromosome मिसिंग है, 46 के बजाए, 45 chromosome सी है, इसमें क्या होता है, X present होने के कारण, जबतर Y नहीं होता तो male नहीं बनेगा, इसलिए X present होने के कारण, वो बनना तो female होता है, लेकिन उसके अंदर male characters हो there is surgery and everything, there is no cure of these diseases, so अब हमने excellent dominant diseases पढ़ी हो माते है, excellent recessive, जसमें एक example बहुत, classic example है, color blindness and hemophilia A, both of them belong to the same class and if you study the pedigree analysis of one, you will be able to do both of them, so in my lecture I am going to discuss only the color blindness and which also implies to hemophilia A, okay, So, यह जो color blindness है, इसमें भी दो case हो सकते है, या तो father career हो and healthy mom हो, या career mom हो and healthy father हो, ठीक है, I think यह career father की जगह है, affected father ही होना चाहिए, क्योंकि सरफ female si career है, so, जब father में इस disease होगी, तो उनका जो XY है, वो affected है, जो mother का XX है, वो non affected है, So, जितनी भी daughters बन रही है, जितनी भी daughters बन रही है, उनके अंदर यह effect जा रहा है, ठीक है, उनके अंदर यह effect जा रहा है, लेकिन यह recisive character है, जब तक दोनों में present नहीं होगा, आप मैं आपको express नहीं हो रहा है, इसलिए female में express नहीं हो रहा है, but female में express नहीं होते हुए भी वो females के अंदर है, वो females career females है, आगे, आगे कभी भी यह healthy में इसलिए उनकी marriage होती है, तो यही चीज आगे चलेगी, यही आप यहां से बीस को जोड़ के आगे, उसकता आपकी textbook में ऐसे दिया, उसकता है question में ऐसा है, आप इसको ले सकने है, so, जब father career होगा, mom healthy होगी तो, all the daughters would be the career, and all the sons would be healthy, बहुत, बहुत important question है, आप इसकी बहुत practice करिये, then second, तरी career हो सकता है, mom career हो, and father healthy हो, अगर ऐसा होगा, अगर ऐसा होगा, तो क्या आपकी pedigree बनेगी, तो आपकी pedigree बनेगी, कि एक son affected आजाएगा, और आपकी half of the daughters would be the career, half of the daughters would be careers, and half of the sons would be affected, why, when, when the mom is carrying the hemophilia, or the fellow blindness gene in her, okay, so, आज हमने ये, हमने आज कवर किया, सारा genetics, most of the genetics का part, genetics का part, जो इसकी ग्रामेशन ने पुचा चलाता है, हम ये चाते ही, कि अगर आपको मारे lecture अच्छा रगा हो, तो प्लीज लाइक करें, और सब्सक्राइब करें, और हम बहुत सारी और भी biology पढ़ेंगे, प्रिपेराइस coaching के साथ, थैंक यू.